संराइजर्स का दूबा सूरज इस सीजन उगने का नाम ही नहीं ले रहा है IPL 2023 के 34वे मैच में दिल्ली कैपिटल्स जैसी कमजोर टीम ने संराइजर्स को 7 रनों से हराकर टूर्नामेंट में दूसरी जीत दर्च कर ली टॉस जीत कर दिल्ली ने हैदराबाद को गैंदबाजी का न्योता दिया पहले बल्ले बाजी करते हुए दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने निर्धारित 20 ओव में 9 विकेट के नुकसान पर 144 रन बनाए इसके जवाब में सन्राइजर्स हैदराबाद की टीम 6 विकेट पर 137 रन ही बना सकी मैच में एक समय हैदराबाद की टीम का पलणा भारी नजर आ रहा था लेकिन दिल्ली के गैंदबाजों ने वापसी की और जीत दिला दी तेज गेंदबाज मुकेश कुमार में दूसरी पारी के अंतिम ओवर बहतरीन तरीक से डाला जीत के लिए 13 रन बाकी रहते मुकेश में शांदार योकस का इस्तिमाल किया उन्होंने इस ओवर में मात्र 5 रन खर्चे